असलाम अलेकुम आप सब लो के से हैं, उम्मीदे सा अच्छे होंगे, इस तरह के sentences हम daily use में अक्सर बोलते हैं जिसे कि लाइट को भी अभी ही जाना था, तुम्हें भी अभी ही टाइम बताना था, तुम्हें भी अभी ही मिलना था, इस तरह के sentences को बनाने के लिए क्या sentence structure यूज होता तो चलें देख लिए हैं, फर्स्ट अफल देखें सबसे पहले यहाँ पर आएगा subject, subject के फोरण बाद आएगा to, subject के फोरण बाद हम to का use कर सकते हैं, आप यहाँ पर इसकी explanation को देख सकते हैं, कि कभी कबार हम subject के फोरण बाद to का इस्तमाल करते हैं, जब जादा जोर हमारा subject पर ही होता है, जैसे light को भी अभी जाना था, इसको भी अभी ही आना था, तो यहाँ पर subject पे जादा जोर है, ठीक है फिर उसके बाद आएगा है टू को यूज होगा फिर उसके बाद आगी वर्प की first form देन उसके बाद आगा right away यानि अभी ही ठीक है यह पूरा structure इसको sentences में किस तरह से इस्तेमाल करेंगे चैनले देखते हैं first sentence is light को भी अभी ही जाना था light को भी अभी ही जाना था तो light को हम light ही नहीं लिखते बलके power का use करते हैं किस तरह देखें the power to had to go off right away the power to had to go off right away so यहाँ पर यहाँ पर यह subject था light यहाँ पर पावर किस बाद हमने to लगाए फिर उसके बाद आगया head to head to यानि light जाना light जाना के लिए हमने go off का use किया ठीक है फिर उसके बाद अभी ही के लिए right away आगया so sentence बना the power to had to go off right away next sentence is तुम्हे भी अभी ही पूछना था तुम्हे भी अभी ही पूछना था तो यहाँ पर भी देखें subject पर जाता जोर है you के बाद टो आएगा you two had to ask right away next sentence is उसे भी अभी ही आना था तो बनेगा he two had to come right away next sentence is तुम्हे भी अभी ही टाइम बताना था तुम्हे भी अभी ही टाइम बताना था तो बनेगा you two had to tell the time right away You too had to tell the time right away So I hope आपको यह वाला structure समझ में आ गया होगा एक simple सा आसान सा structure है बस यह के ज़्यादा तर आप इसको sentences को बोलेंगे तो यह आपको familiar feel होगा So this sentence is for you to translate तुम्हें भी अभी ही मिलना था तुम्हें भी अभी ही मिलना था सेंटेंस को बना कर जरूर कमें डॉक्स में लिखिएगा ताकि मुझे पता चले कि आपको वीडियो समझ में आई की नहीं अगर आप हमारी spoken English sentence structure PDF बॉक बाई करना चाहते हैं इसके अंदर 200 plus sentence structures with vocabulary words यह अगर आप उसको बाई करना चाहते हैं तो इसका जो हल में लेकर आई हूँ हमने किया है start ES spoken club का वाप पे काफी लोग हैं अगर आप भी join करना चाहते हैं तो इस नंबर पर मुझे WhatsApp कीजिए मैं आपको आप demo session लेने के बाद decide कर सकते हैं कि आपको join करना ही या नहीं So thank you so much